नमस्कार दोस्तों, खुशी स्टारफोर्ड में आपका स्वागत हैं 10 रसोई टीप्स जो हर रोज आपके कामाएंगे नमबर 1 खीर बनाते समय, 2 चमच, मिल्क पाउडर मिक्स कर लेंगे तो खीर और भी स्वादिश्ट बनेगी नमबर 2 आलू की सबजी बनाते समय, कस्तूरी मेथी जरूर डाले, इससे सबजी और भी स्वादिश्ट बनेगी नमबर 3 गेहूं के आटे के मिठे गुल्गले बनाते समय, एक अच्छा पका हुआ केला मिक्स कर लेंगे तो गुल्गले एकदम सोफ्ट और स्वादिश्ट बनेंगे नमबर 4 पोहे बनाने के बाद, एक दो चमर दूद मिक्स कर लें, पोहे सोफ्ट बने रहेंगे नमबर 5 टमाटर के सूप को स्वादिश्ट बनाने के लिए, उसमें पुदेने का पाउडर जरूर डालें चीनी डाल कर फेटा जाए तो मखन जादा मात्रा में निकलता है नमबर 7 हरी मिर्च के डंडी तोड़ कर फ्रीज में रखने से हरी मिर्च अधीक समय तक ताजा बनी रहती है नमबर 8 चावल बनाते समय देशी घी और निम्बू का रस जरूर डालें इससे चावल खिले खिले और सफेद बनेंगे नमबर 9 चासनी बनाते समय कुछ बूंदे निम्बू के रस के डाल दे तो चासनी जमेगी नहीं नमबर 10 आलो को उबालते समय पानी में थोड़ा सा निम्बू का रस या नमक डाल देने से वे सफेद होने के साथ साथ खाने में भी स्वादिश्ट हो जाएंगे दोस्तो आज की टेप्स पसंद आने पर प्लीज वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मुझे अपना सपोर्ट जरूर दे ताकि ऐसे यूसफूर टेप्स मैं आपके लिए लाती रहूँ आपका बहुत बहुत धन्यवाद कर दोस्तो आपके लाएंगे